खरगौन से सनाथ की और जा रही यात्री बस में सफर कर रहे यात्रियों की जान उस वक्त संसत में आ गई जब अचानक बस असंतुलित होकर नदी में जागिरी गनिमत रही कि हास्ते में कोई हताहत नहीं हुआ परिचालक सही तीन यात्रियों को चोट आई है जिनने उप्चार के लिए जिलास्ता लाया गया हाथ सा टायर फटने करन ग्राम रोडिया के समीब होना बटाय जा रहा है घायलों को निकालने के लिए ग्रामिनों ने सतरकिता दिखाई है रहागीर और ग्रामिन नदी में उत और बस से सवार यात्रियों को बाहर निकाला गया पुलिस से मिली जानकारी अनुसार यात्री बस सनावत की ओर जा रही थी शामकरी पांच बटे रोडिया के समीब बनेट पुलिया पर टायर फटने से बस असंतुलित होकर नदी में जागिरी सिविल सर्जन ने बताया चा पुल पैसे नीचे गिर गई कि आनका मचाक्ब, इ्का कःका कामा फटने ब Dartmouth, बाहर गवर दिर करना के भी में ऊधी का साह बचार शुलित हमकी लुहा सी आगित होकर गार्फे होकर में जाग 5,10 से आगच खका काकम फटे होकर के थाधरण होकर करने फटने में जाखा में जाे फोकर रहायर केम भिशाय क थे नयां में पहां ते निंतां निया कृण्या कृणति को तुन हमारा हुआएल कर दो भीया तुन है यह बस महां जा रही थी, महां में सनावत जा रही थी यह रोडिया के बीच में उसमें गाड़ी यह पर रही पंद्रा सवारी अब दोड़े सब गाउन वाले आएं हुआ अब देखतार थी आठेगा है पस्यानाम है आपका जानाम? सीमा सावले मिटियाई रोड धरगोन बस नदी में पलनने की जो है गटना हुई है उसके सुछना बिली थी तो यहां पे सारे लोग हम इसा इतरित हो गए थे उनी तरह से तयार थे अभी एक ही एंजियोर पेशन्ट आया है वो ड्राइवर बता जा रहा है कि हालत थोड़ी सी गंबीर है हमारे चिकित से कुछ का ज अब ही एक धायल उपस्तित होआ है है उच्छाड चलगा आई सूर में बठती ज़के उच्छाड कर जा है खारन क्या बता रहा है जरे दटा रहा है बसकुछ नदी में बशक्ति गिना बताय जा रहा है तो यह नम इंग्त्या अमस्ट अ आप देख रहे हैं हमारा चैनल S24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुलें